नेक्स्ट क्वेश्चन 2011 का सवाल है। Question says three charges each plus Q are placed at the corner of a isosceles triangle ABC of side BC and AC 2A. D and E are the midpoints of BC and CA. हमें बताना है work done in taking a charge Q, capital Q from D to E will be, और हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं ना। बहुत सिंपल सवाल है, लेकिन यहाँ थोड़ी सी ज्योमेट्री चाहिए होगी। सो, एक आपका isosceles ट्राइंगल है। सो ट्राइंगल कुछ इस प्रकार है। लेट अस से ये ट्राइंगल है आपका ए, बी और सी, जिसकी ये दो साइड है, ये साइड और ये साइड दोनों बराबर हैं, राइट। और इसके बाद हमें ये दिया हुआ है कि ये दोनों साइड जो हैं, ये आपकी साइड आपकी टू ए है और ये वाली साइड आपकी टू ए है। अब हमें कोई एक पॉइंट है, जो पॉइंट यहाँ पे डी पॉइंट है और ये कोई ई पॉइंट है। डी पॉइंट से ई पॉइंट हमें कोई पार्टिकल, चार्ज पार्टिकल है, उसको लेके जाना है, बताना है कितना वर्क डन करना होगा। नाउ अगर इस पर थोड़ी सी यहाँ पे ज्योमेट्री के नॉलेज चाहिए, अगर इस पर अगर हम एक परपेंडिकुलर यहाँ से यहाँ ड्रॉप करें, नाउ जब इसके ऊपर हमने यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है, कुछ किताब, मैं ये बात आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कुछ किताबों में इसका सोल्यूशन गलत दिया हुआ है, कुछ किताबों में इसको isosceles ट्रायंगल ना मान के इक्विलेटरल ट्रायंगल मान के उन्होंने इसे सॉल्व किया हुआ है। सो, उनका सोल्यूशन ये है कि ए से जब आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो डी पे आएगा, हेंस उन्होंने ए डी का डिस्टेंस निकाल लिया और सिमिलरली उसको कहा उसके बराबर होएगा जो आपका बी ई का डिस्टेंस होएगा। वो सॉल्यूशन गलत है। नाउ हाँ, ये इसका प्रॉपर सॉल्यूशन है कि ए से जब आप यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो वो ऑफकोर्स डी पे नहीं आएगा, वो यहाँ कहीं पे आएगा, क्योंकि ये आपका ये isosceles isosceles ट्रायंगल है जिसमें ये दो साइड बराबर हैं। अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल होता तो डेफिनेटली वो परपेंडिकुलर यहाँ पे आता, या अगर ये दो साइड बराबर होती तो डेफिनेटली वो परपेंडिकुलर यहाँ पे आता, लेकिन फिर के इस केस में फिर साइड आपकी अलग हो जाती। ऑलराइट, सो यहाँ पे हमें जो देखने की ज़रूरत है वो ये है कि पोटेंशियल एट डी, जो अगर ये दोनों साइड बराबर है तो ये डिस्टेंस ए हुआ, ये डिस्टेंस ए हुआ, ये डिस्टेंस ए है, ये डिस्टेंस ए है। सो अगर आप इस पॉइंट पे पोटेंशियल लिखेंगे, इस वाले पॉइंट पे और इस वाले पॉइंट पे, ड्यू टू सिमेट्री जो आपका डी पॉइंट है उसका अगर डिस्टेंस आप बी से ए से और बी से सी से और ए से देखेंगे, वो सेम डिस्टेंस आएगा जो ई पॉइंट का इस ए से सी से और बी डिस्टेंस है। तो उसकी वजह से कह सकते हैं हम कि potential at A will be equal to potential at E, इन दोनों का पोटेंशियल बराबर होएगा, यानी कि इन दोनों के बीच में डेल्टा वी पोटेंशियल का डिफरेंस जीरो होएगा and hence work done D से ई ले जाने में जीरो होएगा। ठीक है, तो इसमें लंबी चौड़ी ज्योमेट्री लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसका आंसर जीरो है। So work done from D to E किसी भी चार्ज को ले जाने में आपका जीरो होएगा and hence option number D zero would be the right answer.